Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है how your future spouse behave जब आप UPSET होंगे या फिर आप दोनों का आर्ग्यूमेंट हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है pickacard reading है। यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. आप पाइल नंबर वन को इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने ज़ोडिएक साइन से चूज कर सकते हैं। उसी तरीके से पाइल नंबर टू है, आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने ज़ोडिएक साइन से चूज कर सकते हैं। नंबर वन, अगर आपने इस इमेज को चूज किया है या फिर जो है आपका ज़ोडिएक साइन इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं कि आपके FUTURE SPOUSE जो है वो किस तरीके से बिहेव करेंगे। आ रहा है द वर्ल्ड का कार्ड आया है, शुरुआत अच्छी हुई है। नेक्स्ट आ रहा है three of wands, okay, Aries Leo Sagittarius की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है चेरियट, cancer एनर्जी है, सन मून और rising. Knight of cups, Cancer Pisces Scorpio. Fool का कार्ड आया है, Aquarius एनर्जी है। नेक्स्ट देख लेते हैं queen of pentacles, Taurus Virgo Capricorn. Hermit का कार्ड आया है, virgo एनर्जी आई है। क्वीन ऑफ कप्स, बहुत ही जेंटल प्यारी जेंटल एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ कॉइन्स और नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास पेज ऑफ वॉन्ड्स। उम्मीद है आपको सभी कार्ड अच्छे से दिख रहे होंगे। तो यहाँ पर मैं आ, फील कर पा रही हूँ कि इस इंसान से जो भी आपके FUTURE SPOUSE होंगे, पहले तो लड़ाई कर पाना ही कठिन काम है। मैंने ये इसलिए कहा है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा प्यारे इंसान होंगे, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो। जेंटल इंसान है, दिमाग से सोचते हैं लेकिन दिल की भी बहुत ज़्यादा सुनते हैं। तो इमोशनली एम्पैथेटिक पर्सन है, इमोशनली बहुत ज़्यादा मेच्योर इंसान है और इमोशंस को एक्सप्रेस करना बहुत ज़्यादा पसंद करते होंगे। जैसे मान लो बहुत ही ज़्यादा कह सकते हैं भोला इंसान है, ठीक है, ऐसी एनर्जी है यहाँ पर कि वो किसी भी तरीके का स्ट्रिक्टनेस नहीं है या फिर आ, ऐसी चीज़ नहीं है कि मन में कुछ और है और ऊपर कुछ और है, ऐसी एनर्जी ही नहीं है। ये इंसान जैसे बहुत ही प्यारा इंसान है, आपको खुद लगेगा अगर आप प्रैंक भी खेलना चाहो या आर्ग्यूमेंट जानबूझकर करना भी चाहो तब भी आपको ये लगेगा मैं बेफालतू में इसे इंसान को जो है तंग कर रही हूँ, क्योंकि वो कभी भी आपको ना नहीं कहने वाले हैं। फिर भी यहाँ पे जो है मैं ये इसी चीज़ की reading कर रही हूँ कि आपके साथ अगर आर्ग्यूमेंट हो जाता है या फिर आप कुछ ऐसा बोल देते हो तो उन्हें कैसा फील होता है। तो यहाँ पर जो है पहला कार्ड वर्ल्ड का आया है। इस इंसान को बहुत ज़्यादा मतलब एक ऐसा लगेगा कि दुनिया जो है अजीब हो गई है, एक अजीब सी फीलिंग आएगी कि ये क्या हो गया, शॉकिंग वाली जो फीलिंग होती है कि ये क्या हो गया, मैंने तो ऐसा सोचा भी नहीं था कि इस तरीके का रिएक्शन मिलेगा, क्योंकि वो ऐसा करेंगे ही नहीं कभी कि आपको तंग करने की कोशिश करें। जैसे कुछ लोग होते हैं, स्पाउस में भी होते हैं या लवर में भी होते हैं कि वो टीज करना चाहते हैं, छेड़ छेड़ के पंगे लेना चाहते हैं। ये इंसान बहुत शांत है, बहुत ज़्यादा काम पर्सन है, कभी भी तंग नहीं करेंगे, कभी भी पंगा लेने वाली कोशिश नहीं करेंगे, जो तुम कह दो वो कर देंगे। सिंपल वाली जो मतलब एक कह सकते हैं भोला इंसान है। नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ वॉन्ड्स। तो जब भी आपका आर्ग्यूमेंट होगा या UPSET होंगे तो वो जो है कोई ना कोई उनका प्लेस होगा, कोई पर्टिकुलर प्लेस हो जहाँ पे वो शांति से बैठना चाहें, या फिर जो है वो फ्यूचर के बारे में सोचने लगेंगे, या फिर जो है उनकी जो पास्ट मेमोरीज आपके साथ होंगी वो सारी उनके दिमाग में चलनी स्टार्ट हो जाएँगी। और हो सकता है ये शुरुआत में जो है अकेले में थोड़ा रोना भी स्टार्ट कर दें। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि एकदम से कोई रोने लग जाता है, लेकिन आपका जो गुस्सा होगा, क्योंकि मुझे आपका फायरी टेम्परामेंट थोड़ा ज़्यादा नज़र आ रहा है, इस इंसान का कम है। तो ये जो काम पर्सन है उनको ऐसा मतलब अपने मन में गिल्ट होनी स्टार्ट हो जाएगी कि अरे आ, मैंने ऐसा क्या कर दिया कि मैंने जो है अपने पार्टनर को या अपनी वाइफ को या हस्बैंड को जो है आ, कुछ तकलीफ दे दी। तो वो अपने आप से ही इतने ज़्यादा गिविंग नेचर वाले इंसान होंगे। नेक्स्ट आ रहा है चेरियट की एनर्जी है। चेरियट जो है फास्ट मूविंग एनर्जी है, तो वो जो है आपके पास आना चाहेंगे, आपसे जो है बात करके रिजॉल्व करना चाहेंगे। मैच्योर इंसान है लेकिन भोला इंसान है, मन से बहुत ज़्यादा साफ है, तो वो उनके मन में कोई भी किसी भी तरीके की गंदगी नहीं है या कोई गेम प्लान नहीं है, माइंड गेम्स नहीं है। जैसे लड़कियों के मन में भी होता है कि माइंड गेम खेले कि भाई आज तो इसको ऐसे मैनिपुलेट करते हैं और इस तरीके की चीज़ें, या फिर लड़कों के मन में भी होता है। ऐसा नहीं है सबके इंसान के अलग अलग दिमाग होते हैं, खुराफाती दिमाग नहीं है, बहुत ही ज़्यादा प्यारा इंसान है, तो इससे लड़ाई करना ही क्यों, पहली तो बात यही है, ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर ऐसा होता भी है तो वो रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे कि मैं बातचीत करता हूँ, कोई भी सिचुएशन अगर हो रही है अप एंड डाउन, तो मैं जो हूँ इस चीज़ को रिजॉल्व करना चाहूँगा, जितनी जल्दी से जल्दी रिजॉल्व हो जाए उसके बाद जो है वो आपके साथ एक हारमोनी में आना चाहेंगे। नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी है। नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी जो है वो इसी चीज़ को दिखाती है कि ये जो है आपको बहुत ज़्यादा प्यार से मनाना चाहेंगे, जो भी आपकी फेवरेट चीज़ हो, चाहे चाहे खाने की कोई चीज़ हो, आइसक्रीम हो पसंद हो, जो भी आपको पसंद हो, या ज्वेलरी पसंद हो, वो चीज़ जो है वो आपके सामने लेकर आना चाहेंगे और आपको देना चाहेंगे और फिर आपसे बातचीत करना चाहेंगे जिससे आप दोनों की चीज़ें जो है वो रिजॉल्व हो पाएँ। कई लड़कियों को भी ये पसंद होता है कि वो जो है हस्बैंड हो या लवर हो, जो भी हो, मैं जो हूँ रूठी रहूँ और वो मुझे मनाता रहे, ये होता है, मुझे मालूम है, ठीक है। लेकिन ये इंसान ऐसे नहीं है कि आपके पीछे पीछे भागे, एक दो दफे कहेंगे उसके बाद जो है वो कहेंगे कि मिट्टी पाओ जो भी हुआ, ठीक है, और नई शुरुआत करते हैं। इस तरीके की एनर्जी, जैसे मान लो आ, कल रात तक जो है आप लड़ रहे थे और सुबह जो है कहेंगे और गुड मॉर्निंग कैसे हो, ये फलाना ढिमाका, जो भी उनका तरीका हो, ठीक है। लेकिन आपको ऐसा लगेगा कल तक तो लड़ रहे थे, आज ऐसा क्या हो गया, या कल तक तो ऐसी लड़ाई हो रही थी हम लोगों के बीच में, आज आप उसको कैरी कर रहे हो कि आप तो गुस्सा हो। वो कहेंगे कोई बात नहीं, गुस्सा नहीं, रात गई बात गई। तो इस वाले एनर्जी का ये इंसान है। तो फूल की एनर्जी है न्यू बिगनिंग को स्टार्ट करना।
जैसे दिन नया होता है वैसे ही ये इंसान रिन्यू होता है रोज के रोज। तो इस तरीके की एनर्जी है, बहुत ज़्यादा मेच्योर इंसान है, लेकिन इनके साथ जो है गुस्सा रह पाना इतने लंबे समय तक वो भी बड़ा कठिन होगा। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी जो आपको वाइफ या हस्बैंड मानते होंगे, ठीक है। तो जब भी आपके साथ इस तरीके की चीज़ होगी या लवर जो है वो भी हो, तो उसमें भी जो है आपका सिग्निफिकेंट अमाउंट जो है इम्पोर्टेंस है, तो आपको वो पूरी तरीके से इम्पोर्टेंस देना चाहेंगे कि जो तुम्हारी इच्छा है वो तुम करो। कोई गुस्से में नहीं कि जैसे आ, कई बार लोग खींच के मारे बोल देते हैं कि भाई जो करना है कर ले, वो वाली चीज़ नहीं है। जो तुम्हें करना है तुम करो, लेकिन जो तुम कर रही हो या कर रहे हो वो मुझे बता भी दो, ऐसी एनर्जी है। तो बहुत ज़्यादा मेच्योर एनर्जी, जैसे मैं कह रही हूँ कि इस इंसान के साथ जो है आर्ग्यूमेंट करते रहना भी बड़ा मुश्किल सा है। नेक्स्ट आ रहा है virgo, virgo की एनर्जी है। ये इंसान जो है एनालिटिकल दिमाग के हैं, virgo एनर्जी है, बहुत ज़्यादा दिमाग लगाएंगे ऐसा क्या हुआ, और छोटी सी छोटी बारीक सी डिटेल को भी जो है ध्यान पे रखना चाहेंगे कि एक्चुअली में अगर आप UPSET हुए हो या आर्ग्यूमेंट हुआ है तो किस वजह से हुआ है, उसकी जड़ तक पहुंचेंगे और उस जड़ को ठीक करना चाहेंगे। तो ये सॉल्यूशन ओरिएंटेड वाला इंसान है। आ, उनके दिमाग में यही चीज़ चलती है कि कोई भी तरीके की कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो मेरी पर्सनल लाइफ में, और कभी भी जो है अगर कोई आर्ग्यूमेंट या किसी तरीके की किसी बाहरी आउटर सरफेस की वजह से भी कोई प्रॉब्लम हो जाती है, या आपने कुछ उन्हें शब्द गलत बोल दिए और उन्होंने आपको शब्द गलत बोल दिए, हालांकि वो आपको कभी नहीं गलत बोलेंगे, आप बोल सकते हो, मैं उनका पक्ष नहीं ले रही हूँ, लेकिन जो कार्ड्स दिखा रहे हैं वही चीज़ है कि आप गलत बोल सकते हो, आप जो है फायरी टेम्परामेंट में गुस्से में बोल जाओगे, लेकिन वो इंसान आपको नहीं बोलेंगे। इस तरीके के स्वीट पर्सन है, वो उसकी जड़ देखना चाहेंगे कि ये इंसान या ये वाइफ या हस्बैंड जो भी है मेरा बिलवड जो है वो यहाँ से गुस्सा हुआ है या उसको जो है यहाँ पे कुछ हर्ट हुआ है, इस वजह से ये ऐसा बिहेवियर कर रहा है। तो उस बिहेवियर की वजह से या जो रीज़न बनेगा कि जिसकी वजह से ये चीज़ हुई है उसको कट डाउन करना पसंद करेंगे, उसको ठीक करना पसंद करेंगे। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ कप्स है। इस इंसान, जैसे मैंने शुरुआत में कहा, आप गुस्सा रह ही नहीं पाओगे, वो इतना ज़्यादा लविंग है, चार्मिंग है, भोलापन है कि मतलब आपका मन करेगा कि आप अंदर से चाहते भी होगे कि ना मैं तो इतना तंग कर रही हूँ और इतना आर्ग्यूमेंट कर रही हूँ और ये सब हो रहा है, लेकिन मेरा मन जो हो रहा है वो kiss करने का हो रहा है कि मैं जो हूँ पूरी तरीके से किसिंग कर लूँ, क्योंकि आप उतना ज़्यादा उन्हें एक तरीके से तंग तो नहीं, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं आप उन्हें थोड़ा सा परेशान कर लोगे, जो आपको अंदर से तो हंसी आ रही होगी लेकिन आप उन्हें ज़्यादा परेशान कर रहे होगे। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ कॉइन्स की एनर्जी है। सिक्स ऑफ कॉइन्स की एनर्जी गिविंग की एनर्जी है। ये इंसान जो है वो अपने आप से ही आपको इतना ज़्यादा देने की कोशिश करेगा कि आपके पास कोई मौका ही नहीं रहेगा कि आप उन्हें से आर्ग्यूमेंट कर पाओ या उनसे कोई लड़ाई कर पाओ या आप, आप UPSET भी हो पाओ। इतनी सारी चीज़ें हैं। नेक्स्ट आ रहा है पेज ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। आपके साथ वो न्यू अपॉर्चुनिटीज़ को देखना पसंद करेंगे, एक्सप्लोर करना पसंद करेंगे, लाइफ के जो अप्स एंड डाउन्स है उसमें भी जो है आपसे बातचीत करना पसंद करेंगे। और सबसे ज़्यादा उनको ये लगेगा कि अगर आर्ग्यूमेंट और UPSET आप हो भी तो भी जो है कहीं ना कहीं उनके जो जेस्चर्स होंगे, चाहे वो Intimate जेस्चर्स हो, चाहे वो किसिंग करके बताना हो, या आपकी जो भी चीज़ आपको फेवरेट हो, उससे जो है वो कहीं ना कहीं आपको हंसा ही लेंगे और आपको अपना बना लेंगे। तो इस तरीके की एनर्जी है। चलिए देखते हैं लव कार्ड्स क्या कहते हैं। तो पहला कार्ड ये आया है, नेक्स्ट ये है और नेक्स्ट ये है। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा आप लोगों की बॉन्डिंग रहेगी, जैसे हार्ट भी यहाँ पे दिख रहा है कि पैशनेट है, ग्लो कर रहा है, तो आपका जो हार्ट है वो खुश रहेगा इनके साथ। आपकी कभी आर्ग्यूमेंट, पहले तो आर्ग्यूमेंट कभी होगी नहीं, अगर आप जानबूझकर आर्ग्यूमेंट करना भी चाहोगे तो भी वो जो है उस पर मिट्टी डाल देंगे या फिर जो है कहेंगे कि तुम्हें जो करना है तुम कर लो, कोई बात नहीं। इस तरीके की फ्रीडम जो है वो आपको देने वाले हैं। और आप जो है जैसे ही आर्ग्यूमेंट करके, जैसे मान लो प्रैंक भी कर रहे हो, तंग करने की कोशिश भी कर रहे हो, तो भी जो है जैसे ही आप उनसे दूर होगे आप उन्हें इमिडिएटली मिस करना स्टार्ट कर दोगे और आप ज़्यादा देर तक, मुश्किल से पंद्रह से बीस मिनट से ज़्यादा जो है आप होल्ड नहीं कर पाओगे अपना गुस्से को या आर्ग्यूमेंट को, और आप दोनों जो है एक साथ आ जाओगे। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्यारी एनर्जी आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे जो है आप दोनों गले मिलोगे और एक दूसरे को kiss करके जो है आप एक दूसरे के पास आ जाओगे, तो आपका आर्ग्यूमेंट जो है वो ज़्यादा देर तक टिकेगा ही नहीं। चलिए देखते हैं लव कार्ड्स क्या कहते हैं। तो यहाँ पे पहला कार्ड आया है ओनली टाइम will tell. तो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि जो मैंने बताया है वो सच होगा भी या नहीं होगा, तो वो आपको टाइम ही बताएगा। आपके सामने जब तक नहीं आ जाएगा आप तब तक यकीन नहीं करोगे, लेकिन ऐसा होगा। नेक्स्ट आ रहा है emotions are a natural and necessary part of life, but they can also distort your perception and cloud your vision. In order to see things clearly you must let go of resentment. तो जो इमोशंस है आपके और उनके, वो अप एंड डाउन होते होंगे, सभी के होते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन उसके लिए ग्रजेस रखने की ज़रूरत नहीं है कि उसने तो मुझे ये कहा था, तुमने तो मुझे कल परसों ये कहा था, आज मेरे को ये कह रहे हो। तो वो जो चीज़ है वो नहीं रखने वाले, आप भी जो है नहीं रखोगे। नेक्स्ट आ रहा है trust. Transformation occurs through acceptance. Once you accept the current situation it will automatically transform. तो आप लोगों को जो ट्रस्ट है वो बहुत ज़्यादा जो है प्यारा रहने वाला है और आप दोनों के बीच में इस तरीके की बॉन्डिंग होगी कि जैसे मैंने कहा कि आप दोनों जो है काफ़ी लंबे समय तक एक दूसरे से दूर रह ही नहीं पाओगे। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पर जो है एक कैक्टस आया है, एक डॉग आया है, लॉयल्टी आई है, एक डव आया है। कुछ और निकाल लेते हैं यहाँ पर।
तो यहाँ पर love आ रहा है और डॉल्फिन का कपल आया तो आप दोनों के बीच में फ्रेंडशिप रही होगी हमेशा से और एक अच्छी बॉन्डिंग क्रिएट होगी जिसकी वजह से आप दोनों एक दूसरे पर रिलाय करोगे, ट्रस्ट करोगे। love आ रहा है तो यहाँ पे जैसे मैंने शुरुआत में भी कहा, आपको एक दूसरे से गुस्सा रह पाना ही बड़ा कठिन होगा एक दूसरे पे, और आप एक दूसरे पे हंस पड़ोगे और जो आपका आर्ग्यूमेंट है वो खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे डव आया है तो पीसफुलनेस है, शांति है, इनर पीस है। आप दोनों के रिलेशनशिप में शांति जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप दूसरे का इन्फ्लुएंस को अपनी ज़िंदगी में आने नहीं देते हो और, और किसी को इंटरफेयर करने नहीं देते हो। नेक्स्ट आ रहा है डॉग आया है, लॉयल्टी आ रही है। तो यहाँ पे जो लॉयल्टी है, जो एक दूसरे के प्रति ईमानदारी है, ट्रस्ट में भी, इमोशंस में भी, वो हमेशा बनी रहेगी। नेक्स्ट आ रहा है कैक्टस आया है। तो जैसे मैंने कहा था कि आपका थोड़ा फायरी टेम्परामेंट हो सकता है, आप गुस्से में ज़्यादा बोल जाते होगे, आपकी ये नेचर होगी, लेकिन वो इंसान जो है वो आपको फिर भी मोल्ड कर लेंगे। और इस तरीके की चीज़ें कि कैक्टस जो है वो डेजर्ट में भी निकलता है, डेजर्ट में ही निकलता है मतलब, ठीक है। तो डेजर्ट क्या है, रूखा है, रेगिस्तान है, वहाँ पे इमोशंस की कमी है, लेकिन उसके बावजूद जो है वो अपनी इमोशंस को एक तरीके से ग्रोथ कर लेता है। उसी तरीके से आपकी लाइफ में भी जो है ये इंसान कहीं ना कहीं ग्रोथ कर लेंगे और आप इनको छोड़कर बाकी किसी पे भी जो है बहुत ज़्यादा गुस्सा कर लेते होगे, लेकिन इनके ऊपर गुस्सा नहीं कर पाओगे। नेक्स्ट सेगमेंट देख लेते हैं। आपका कोई क्वेश्चन हो इस इस reading से रिलेटेड या कोई रैंडम क्वेश्चन हो तो आप अपना क्वेश्चन सोच सकते हैं, मैं आंसर्स निकाल रही हूँ। उम्मीद है आपने अपना क्वेश्चन सोच लिया होगा। चलिए देखते हैं आंसर्स क्या कहते हैं। तो पहला आ रहा है मेडिटेशन ब्रिंग्स आंसर, तो मेडिटेशन जो है वो आंसर लेकर आ रहा है। नेक्स्ट आ रहा है कमिंग फ्राइडे। कमिंग फ्राइडे को आपका कोई काम बन रहा है या आप कहीं जाना चाहते हो तो आपका जो है काम बन पा रहा है। नेक्स्ट देख लेते हैं कम्युनिकेट क्लियरली। तो आपको जो है कम्युनिकेट करने की ज़रूरत है, जो सही काम है उसको सही तरीके से कम्युनिकेट कीजिए, आपका काम बन जाएगा। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Pile number two, अगर आपने इस इमेज को चूज किया या फिर आपका जोडियक साइन इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं आपके FUTURE SPOUSE कैसे बिहेव करेंगे जब आपके साथ कोई आर्ग्यूमेंट हो जाए या फिर आप UPSET हो। आ रहा है हमारे पास king of pentacles, Taurus energy है। नेक्स्ट आ रहा है queen of wands, fiery temperament है आपका या उनका, Aries leo sagittarius की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है eight of cups, two of pentacles, next आ रहा है five of cups. Okay, next देख लेते हैं कुछ और कार्ड्स। सिक्स ऑफ कप्स, बहुत ज़्यादा जो है आपको प्यार करेंगे, मतलब इनोसेंस वाला प्यार है यहाँ पे। नेक्स्ट आ रहा है seven of swords, eight of wands, Two of cups, soulmate card है और नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास एस ऑफ कॉइन्स। ओके, तो यहाँ पर ऐसी एनर्जी है, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, आप अपने जेंडर से रेजोनेट कीजिएगा। यहाँ पर जो मेल है वो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल पर्सन होंगे, खासकर मैं एनर्जीज की बात कर रही हूँ, जो भी मैस्कुलिनिटी में बिलीव करते हैं, चाहे आप पे जिम्मेदारी ज़्यादा है या उन पे जिम्मेदारी ज़्यादा है, तो जो जिम्मेदार इंसान है वो प्रैक्टिकल अप्रोच रखना ज़्यादा पसंद करेंगे और दूसरे का जो नेचर है वो थोड़ा सा आ, कह सकते हैं कि लॉजिकल माइंड से चलते होंगे। तो दोनों में ऐसा नहीं है कि कोई कंपैटिबिलिटी नहीं है, दोनों में कंपैटिबिलिटी है। एक दूसरे को अच्छे से समझना और एक दूसरे की कमी को एक्सेप्ट करना दोनों ही आता होगा। यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप दोनों UPSET हो जाते हो या कोई आर्ग्यूमेंट हो जाता है किसी की वजह से, तो हो सकता है कि आपके बीच में कोई ना कोई बाहर का इन्फ्लुएंस हो, जैसे कि फैमिली हो सकती है, फ्रेंड हो सकते हैं, कोई और चीज़, तो वो जो है कुछ और कहें और आपके पर्सन कुछ और कहें, तो कोई ना कोई मिसकम्युनिकेशन करवाने की कोशिश की जाएगी। वो इसलिए है क्योंकि आप दोनों का जो love है या कह सकते हैं जो अटैचमेंट है वो बहुत ज़्यादा है, तो कोई ना कोई जलन क्रिएट करना चाहे या फिर जो है आप दोनों के बीच में खटास डालने की कोशिश करे तो तब होगा। ईजिली जो है आप दोनों के बीच में आर्ग्यूमेंट नहीं होने वाला। लेकिन उसके बावजूद जो है इनका जो जिसके लिए आप देख रहे हो, अपने स्पाउस के लिए देख रहे हो कि उनका क्या रिएक्शन होगा, तो पहला ही जो कार्ड आ रहा है एट ऑफ कप्स की एनर्जी आ रही है। एट ऑफ कप्स की एनर्जी जो है वो उस जगह को, उस आर्ग्यूमेंट को बीच में छोड़कर जाना पसंद करेंगे। वो इस वजह से क्योंकि उन्हें नहीं समझ आ रहा होगा उस समय प्रेजेंट सिचुएशन में जब आप लड़ाई कर रहे हो या आर्ग्यूमेंट कर रहे हो कि क्या करें वो, क्योंकि वो कुछ और कहना चाह रहे हैं, आप किसी और को बिलीव कर रहे हो, इस तरीके की चीज़ है। तो पहले वो जो है उसका एविडेंस लाना चाहेंगे या फिर जो है उसको सही तरीके से रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। उनको मन में बहुत दुख होगा कि आपने जो है उनको ये कहा कि उसने ये कहा है और आप उसको बिलीव कर रहे हो, मुझे नहीं। तो ये जो है थोड़ी सी उनको आ, मतलब एक तरीके से अंदर से प्रॉब्लम करेगी कि उनको ऐसा लगेगा कि आपका विश्वास जो है वो दूसरे इंसान पे ज़्यादा है और आपके ऊपर इतना नहीं है। क्योंकि मैंने जैसे कहा वो प्रैक्टिकल पर्सन ज़्यादा होंगे, लेकिन आप लॉजिक के हिसाब से चल रहे होंगे, ये नहीं ये होना चाहिए कि मतलब टू प्लस टू फोर ही होता है, फाइव कैसे हो सकता है, लेकिन इमोशंस में जो है वो फाइव भी होता है। सिर्फ समझाने का तरीका है मेरा कि आ, हम हर समय अपने रिलेशनशिप में जो है लॉजिकल माइंड से नहीं चल सकते, हम अपने intuition पे भी भरोसा करते हैं और हमें ट्रस्ट होता है हमारे पर्सन पे। तो यहाँ पे जो है थोड़ा सा आपकी तरफ से ट्रस्ट की कमी दिख रही है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप कोई बुरे इंसान हो या ऐसा कुछ है, ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन हमारा जो लॉजिकल माइंड, कई बार हर तरीके का इंसान है, कुछ लोग अपने दिल की ज़्यादा सुनते हैं, कुछ लोग अपने दिमाग की ज़्यादा सुनते हैं, तो आप जो है वो दिमाग की सुनने वालों में से ज़्यादा हो। तो आपको जब तक रीज़न नहीं मिल जाता या एविडेंस नहीं मिल जाता तब तक जो है आप किसी की भी नहीं सुनते हो, ना अपनी सुनते हो ना किसी और की सुनते हो, ये आपका नेचर होगा, ठीक है। इसी हिसाब से मैं बता रही हूँ। तो वही चीज़ जो है पहले वो उन्हें मालूम है कि कैसे टैकल करना है आपको, लेकिन उन्हें थोड़ा दुख होता है कि आपने किसी और की बात पे विश्वास किया, मुझ पर नहीं, तो इस एनर्जी की यहाँ पे आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ पेंटिकल्स, तो वो बैलेंस तो कर लेंगे, ऐसे इंसान नहीं है कि बहुत ज़्यादा ईजिली हार मान ले, और वो आपको बैलेंस करना चाहेंगे, अपनी सिचुएशन को बैलेंस करना चाहेंगे, वो कह के जाएंगे कि भाई तुमने ये मुझे कहा है कि इसने ये कहा है कि तुमने ये करा है, ठीक है, समझ जाना। तो वो चीज़ का एविडेंस लाकर आपको देंगे कि कहीं ना कहीं वो इंसान गलत है या वो जो है आग लगाना चाहता है, इस तरीके की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी है। जैसे मैंने शुरुआत में भी कहा अभी थोड़ी देर पहले कि उनको बहुत दुख होगा इस चीज़ का कि आपने मुझ पे ट्रस्ट नहीं किया, उस पे ट्रस्ट किया। ठीक है, आपका माइंडसेट लॉजिकल माइंडसेट का है, माइंड जो है वो लीगल चीज़ों को, या कह सकते हैं जैसे मैंने कहा मैथमेटिक्स में टू प्लस टू जो होता है वो फोर होता है, तो हम वही मान के चलेंगे, ठीक है बिल्कुल, लेकिन उसके बावजूद जो है उनको ऐसा थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट होगी। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी है, तो आपको जो है वो सारी मेमोरीज जो आपकी स्वीट मेमोरीज हैं वो सारी चीज़ें याद दिलाएंगे और वो बताएंगे कि सेवन ऑफ सॉर्ड्स वाली एनर्जी आई है कि कौन इंसान झूठा है, कौन इंसान सच्चा है, और आपको वो पूरी तरीके से कन्विंस करेंगे विद एविडेंस। तो इस वाली एनर्जी है, क्योंकि आपका नेचर क्वीन ऑफ वॉन्ड्स वाला है, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, आप अपने दिमाग की ज़्यादा सुनते हो, हाईली कॉन्फिडेंट हो, सेक्सी हो, अट्रैक्टिव हो, प्रैक्टिकलनेस है, लेकिन एक हार्शनेस भी है, ठीक है। वो जो हार्शनेस है उसको जो है वो ओवरकम करेंगे और उन्हें मालूम है कि आपको कैसे टैकल करना है, लेकिन उन्हें हमेशा जो है थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट होता होगा। नेक्स्ट आ रहा है एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, आपसे कम्युनिकेट करेंगे, आपको सही तरीके से बताएंगे कि स्टेप बाय स्टेप कि क्या चीज़ हुई है। और हर रिलेशनशिप में ऐसी चीज़ होती है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप इस समय सिंगल हो या बहुत ज़्यादा उम्र नहीं है आपको, आपकी लाइफ का जो है मैच्योरिटी उतनी ज़्यादा नहीं आई है, तो अपने पेरेंट्स को कभी ना कभी देखा होगा लड़ते हुए और उसके बाद जो है चीज़ों को रिजॉल्व करते हुए देखा होगा। तो ऐसा नहीं होगा कि आज लड़ाई हो रही है तो चार साल तक लड़ाई चलती रहती है, एक दो दिन में ख़त्म हो जाती है, क्योंकि उन्हें मालूम है कि एक्चुअली क्या सच है क्या नहीं सच है। दोनों का एक गोल होता होगा कि सही जो काम है या सही जो डायरेक्शन है या सही जो डिसीजन है वो लेना है, तो वो वाली चीज़ जो है वो आपके एट ऑफ वॉन्ड्स से, आपकी कम्युनिकेशन से आ जाएगी और फिर जो है आप दोनों एक दूसरे के साथ हो जाओगे। टू ऑफ कप्स वाली एनर्जी है, सोलमेट की एनर्जी है। ये पर्सन जो है वो आपको पूरी तरीके से हक करेंगे, टाइटली हक करेंगे, आप उन्हें kiss करोगे नोज पे, चीक्स पे, उस पे, और जो आपका बिहेवियर होगा आप उनसे सॉरी मांगोगे, इस तरीके की चीज़ है। और नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कॉइन्स की एनर्जी है, आपका इन्वेस्टमेंट इमोशनल भी और फाइनेंशियल भी दोनों ही चीज़ का हो जाएगा। मुझे यहाँ पे ज़्यादा नज़र आ रहा है कि कोई फैमिली मेम्बर है, जैसे मान लो जॉइंट फैमिली में रहते हो या न्यूक्लियर फैमिली में भी रहते हो, तो फैमिलीज में जो है कई बारी कोई भी हो सकता है, मेल हो फीमेल हो, इससे कोई लेना देना नहीं होता, लेकिन आप दोनों के बीच में कोई ना कोई मिसकम्युनिकेशन करने की कोशिश करेगा और उसका जो है आप दोनों और ज़्यादा सजग हो जाओगे और एक दूसरे के प्रति जो है स्टैंड लेने की पूरी कोशिश करोगे और पूरी तरीके से स्टेबिलिटी आप लोगों के बीच में आ जाएगी। तो इस तरीके का बिहेवियर उनका रहेगा। हालांकि शुरुआत में जो है उन्हें थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट भी होगा। चलिए देखते हैं लव कार्ड्स क्या कहते हैं।
पहला ये कार्ड आया है, नेक्स्ट ये आया है और नेक्स्ट ये आया है। तो यहाँ पे शांति आ जाएगी, ऐसा नहीं है कि शांति नहीं आएगी। और आप दोनों के बीच में आपकी किसिंग भी होगी और काफ़ी हद तक जो है आप एक दूसरे को हक करके पूरी तरीके से सही बात को बता पाओगे और एक दूसरे को कन्विंस कर पाओगे। चलिए देखते हैं लव कार्ड्स क्या कहते हैं। तो यहाँ पे पहला कार्ड आया है playfulness, laughter is the best therapy, have some fun together and remember love is the greatest healer. तो ये आप दोनों के बीच में जो प्लेफुलनेस है, लाफ्टर है, वो फिर से आ जाएगा और आप लोग फन जो है वो और ज़्यादा करोगे। और जो जल रहे हैं, जो जेलेसी क्रिएट कर रहे हैं चाहते हैं आप दोनों के बीच में, उनको आप और ज़्यादा जलाने स्टार्ट कर दोगे। नेक्स्ट आ रहा है embrace, through each other you find the missing piece. तो आप दोनों की जो मिसिंग पीस है वो जो है आप दोनों को मिल जाएगा और आपको दोनों को सुकून आएगा मन को कि एक्चुअली में ये बात सच नहीं थी। नेक्स्ट आ रहा है you may not always understand why certain thing happen, however there is always a higher purpose to the events in your life, through turmoil a blessing will soon be revealed. तो आपको ऐसा लगेगा कि उस इंसान ने जो है आप दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट करने की क्यों कोशिश की, इसका भी एक हायर पर्पस रहेगा कि आप दोनों और ज़्यादा जो है स्ट्रांग हो जाओ, आप लोगों का रिलेशनशिप और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, जिससे उस इंसान को जो भी आप लोगों के बीच में क्रिएट करना चाहता है आर्ग्यूमेंट, वो चीज़ जो है कहीं ना कहीं आप दोनों को और ज़्यादा जो है स्ट्रांग या कह सकते हैं पास लेकर आ जाएगी। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। यहाँ पर जो है चार्म्स बहुत सारे आए हैं। सन आ रहा है, leo एनर्जी है, स्पून है, डियर है, डायमंड है, हॉर्स है, love है और हमसा है। स्पिरिचुअल कनेक्शन। तो आप लोगों का स्पिरिचुअल कनेक्शन होगा, आप लोग प्रोटेक्टेड हैं और आप दोनों एक ही तरीके से एक ही बात को घुमा फिरा के कह रहे होगे, लेकिन उसका जो कंसेप्ट है वो एक सेम ही होगा और आप दोनों हमेशा जो है एक दूसरे का साथ दोगे। नेक्स्ट आ रहा love आ रहा है, तो इस love को जो है कोई भी टच नहीं कर सकता, कोई भी इंटरफेयर नहीं कर सकता, कोई भी हटा नहीं सकता। नेक्स्ट है यहाँ पे हॉर्स आया है। हॉर्स जो है एडवेंचर स्पोर्ट को दिखाता है। आप दोनों की जो क्विक स्पीड है उसकी वजह से मिसकम्युनिकेशन हो सकता है, लेकिन आप दोनों को थोड़ा सा कंट्रोल करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे डायमंड आया है, ट्रांसफॉर्मेशन होगी, जैसे मैंने कहा कि आप दोनों का रिलेशनशिप और ज़्यादा जो है स्ट्रांग हो जाएगा। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे डियर आया है, तो डियर जो है वो शाइनेस को दिखाता है। जो आप दोनों के बीच में हेजिटेशन थी आर्ग्यूमेंट से पहले, वो भी जो है अब हट जाएगी और आप पहचान पाओगे कि कौन आपके लिए अच्छा है और कौन आपके लिए अच्छा नहीं है। नेक्स्ट आ रहा है स्पून आया है। स्पून जो है बेबीज को दिखाता है और हो सकता है आप दोनों इस आर्ग्यूमेंट के बाद जो है बेबी मेकिंग भी करें। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे सन आया है, तो आप एक फ्यूचरिस्टिक पॉजिटिव फ्यूचर की तरफ जा रहे हो, फ्यूचरिस्टिक अप्रोच जिंदगी में लेकर आ रहे हो जो आपको जो है आ, कहीं ना कहीं शांति देगी। तो चलिए देखते हैं लास्ट सेगमेंट। आपका कोई क्वेश्चन है इस reading से रिलेटेड या रैंडम क्वेश्चन हो जिसके आप आंसर जानना चाहते हो?
उम्मीद है आपने अपना क्वेश्चन सोच लिया होगा। चलिए देखते हैं आंसर क्या आ रहा है। आंसर आ रहा है two months, remain positive, perfect timing और लास्ट आ रहा है हमारे पास रिकवरी। तो कहीं ना कहीं जो भी आपका क्वेश्चन हो सभी लोगों ने के लिए अलग-अलग तरीके से रेजोनेट करेगा, तो आपके लिए ये आंसर्स आ रहे हैं। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.